नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि भारत के अंदर दुनिया की सबसे एडवांस हाइड्रोजन कार जो है वो लॉन्च हो गई है। सर इसका क्या मतलब है दुनिया की सबसे एडवांस? अभी आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। इस गाड़ी का नाम है मिराई। इस गाड़ी का नाम जो है वो Guinness book of world record के अंदर भी दर्ज है। कैसे भाई? एक बार ये गाड़ी जो चार्ज की गई थी तो एक बार चार्ज करने से इस गाड़ी ने 1300 किलोमीटर से भी ज्यादा डिस्टेंस कवर की थी। 1300 से भी 1300 किलोमीटर से, से भी ज्यादा इस गाड़ी ने डिस्टेंस कवर की थी, जिस कारण इस गाड़ी का नाम जो है यानी मिराई जो है वो Guinness book of world record में शामिल है। कोई मजाक नहीं है, इस गाड़ी को ऐसे ही थोड़ा ना Guinness book of world record में शामिल कर लिया गया है। इसने एक्चुअल में करके दिखाया है। सर हाइड्रोजन से चलेगी क्या? एक बार थोड़ा सा अपने आप को शांत रखो, सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। क्या हाइड्रोजन से चलेगी या किससे चलेगी? मिराई जो है इस गाड़ी का नाम है, कौन सी कंपनी बनाती है? अगर ये लोगो अगर आप पहचान पाओ तो समझ जाओगे गाड़ी किस कंपनी ने बनाई है। ये लोगो है टोयोटा का। टोयोटा वो कंपनी जो फॉर्च्यूनर बनाती है। मुझे लगता है कि फॉर्च्यूनर तो हर किसी को पता होता है, हर किसी का सपना होता है, बॉयज की स्पेशलिस्ट मतलब कि स्पेशल गाड़ियों की पसंद होती है फॉर्च्यूनर। तो यहाँ पर जो है फॉर्च्यूनर कंपनी, जो फॉर्च्यूनर गाड़ी को बनाने वाली जो कंपनी है टोयोटा, उस कंपनी ने बनाई है मिराई गाड़ी को, जो हाइड्रोजन का यूज करके इस गाड़ी को चलाया जाता है। तो चलिए अब बात करते हैं, यहाँ पर पीडीएफ से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी। पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो चलिए, जो हमारे देश के केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री यानी नितिन गडकरी जी जो हैं, उन्होंने दुनिया की सबसे उन्नत, भाई ऐसे लिखने के लिए नहीं, एक्चुअल में उन्नत है ये, दुनिया की सबसे हाईएस्ट technology वाली जो गाड़ी है यानी जो ग्रीन हाइड्रोजन पर आधारित fuel cell electric vehicle Toyota Mirai को को लॉन्च कर दिया है भारत के अंदर। अब समझो जरा, इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपको समझने वाली है वो है FCEV, यानी fuel cell electric vehicle. Sir बिजली का नाम आ गया सर इसके अंदर, इलेक्ट्रिक व्हीकल का तो नाम आ गया सर। इलेक्ट्रिक व्हीकल तो ऑलरेडी भारत के अंदर चल ही रहे हैं, हमने ई रिक्शा तो इतने देखे हैं, इसके अंदर ऐसा नया क्या है भाई? इसके अंदर नया ऐसा है कि आपने जो पुराने इलेक्ट्रिक व्हीकल देखे हैं, जैसे ई रिक्शा हो गया या ओला का स्कूटर हो गया, जब ये चलते हैं या फिर और भी इलेक्ट्रिक व्हीकल होते हैं जो बिजली पर चल रहे होते हैं, उनके अंदर एक बैटरी होती है। ऑब्वियसली सर बैटरी तो होगी क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल है और बिजली को स्टोर करने के लिए बैटरी की जरूरत पड़ती ही पड़ती है। हाँ बिल्कुल सही सर, क्या इसके अंदर नहीं होगी क्या? होगी भाई, इसके अंदर होगी। लेकिन समझो, ये जो बैटरी होती है, जो इलेक्ट्रिक व्हीकल होते हैं, इसको चार्ज कैसे किया जाता है? ऑब्वियसली चार्ज स्टेशन से या घर पे चार्ज कर लेते हैं, इसको चार्ज करके इस व्हीकल को चला लिया जाता है। इसके अंदर जो है ये बैटरी चार्ज नहीं करनी पड़ेगी। समझो फिर से, ये जो गाड़ी मिराई है इसके अंदर बैटरी तो रखी हुई है, चलेगी इलेक्ट्रिसिटी से ही, लेकिन जो इलेक्ट्रिसिटी से चलेगी इस बैटरी, इसके अंदर जो बैटरी है, ये जो बैटरी है इसको चार्ज नहीं करना पड़ेगा। तो सर बिना चार्ज हुए चलेगी क्या? नहीं, चार्ज होगी। कौन करेगा इसको? चार्ज करेगा ये फ्यूल सेल। ये जो फ्यूल सेल है ये इस बैटरी को चार्ज करेगा। कैसे करेगा इसको चार्ज करेगा हाइड्रोजन के द्वारा। इसके अंदर है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन जो है वो ऑक्सीजन के साथ मिश्रित होगा, मिश्रण यानी अभिक्रिया करेगा। अभिक्रिया करके क्या बनेगा भैया, इनसे निकलेगा इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, इलेक्ट्रॉन जब निकलेंगे वो बैटरी को चार्ज कर देंगे और साथ ही साथ इससे निकलेगा पानी। भैया आप जो, जो गाड़ियां जो चलती हैं, जो पेट्रोल से चलती हैं, जो डीजल से निकल चलती हैं, तो वो अपने एग्जॉस्ट से यानी क्या निकाल रही होती हैं, ऑब्वियसली वो धुआं निकालती हैं। ये गाड़ी धुआं नहीं निकालेगी, ये गाड़ी जो है वो पानी निकालेगी। अभी मैं आप लोगों को एक वीडियो के थ्रू इस चीज़ को समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए यहाँ पर आपके सामने जो वीडियो चल रही है, अच्छा ये देखिए, ये, ये इसका अंदर का सिस्टम हो जाएगा, अभी समझो जरा। ये देखिए, ये जो हाइड्रोजन जो है, हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन है, अच्छा ये एक मिनट, ये हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन होगी, ये क्या बनाएगी, इलेक्ट्रिसिटी प्लस वाटर। अच्छा यहाँ पर देखिए, ये हाइड्रोजन टैंक हो गए, यहाँ पर ये दो हैं हाइड्रोजन टैंक रखे हुए हैं, इसके अंदर हाइड्रोजन है, ठीक है, ये है हाइड्रोजन ऊपर रखी हुई है, इसके ऊपर बैटरी, ये है इलेक्ट्रिक सेल फ्यूल, और ये आगे है बूस्ट कन्वर्टर। एक मिनट कहाँ गया ये, अच्छा यहाँ पर हो गया हमारे सामने, ठीक है, ये होगी हमारे सामने चलती गाड़ी। अभी देखते हैं धीरे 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 धीरे, यहाँ पर एक मिनट, ये चीज आपको समझानी है। देखिए ऑक्सीजन आई बाहर से, ऑक्सीजन आई बाहर से, ये है हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, अभी देखिए ये हाइड्रोजन हो गया यहाँ पर। अब यहाँ से अभिक्रिया कर रहा है ये, देखिए ये अभिक्रिया कर रहा है यहाँ पर फ्यूल सेल के अंदर, ये हाइड्रोजन यहाँ से निकला, ये यहाँ पर फ्यूल सेल है, फ्यूल सेल में ऑक्सीजन आई और हाइड्रोजन आई, उन्होंने अभिक्रिया करी, अभिक्रिया करी तो इलेक्ट्रॉन जनरेट हुए, इलेक्ट्रॉन जनरेट हुए तो ये बैटरी चार्ज हुई और निकला क्या, पानी निकला। तो ये है उन्नत किस्म की technology जिससे जो है ये हाइड्रोजन के द्वारा चलाई जाने वाली एक गाड़ी हो जाती है। यहाँ पर सर इसके अंदर भरवाया क्या जाएगा, इलेक्ट इसके अंदर भरवाया जाएगा, अभी देखिए, अभी इसके अंदर जो भरवाया जाने वाली जो चीज़ है वो है हाइड्रोजन। ये जो हाइड्रोजन है ये देखिए, ये हाइड्रोजन भराया जाएगा इसके अंदर। ये दो सेल है यहाँ पर, हाइड्रोजन टैंक है ऐसे समझो, ये जो दो हाइड्रोजन टैंक है इसमें जो है वो हाइड्रोजन भरी जाएगी और इनको हाइड्रोजन को फिल करने के लिए जो टाइम यहाँ पर दिया हुआ है लगभग तीन मिनट या लगभग पाँच मिनट के अंदर ये हाइड्रोजन टैंक भर जाएंगे। और एक बार चार्ज होने पर, एक बार चार्ज होने पर ये जो गाड़ी है ये लगभग चल जाएगी 646, लगभग साढ़े छह सौ किलोमीटर जो है ये इतना कवर कर लेगी। सर अभी तो आपने बोला तेरह सौ से किलोमीटर, तेरह सौ किलोमीटर से ज़्यादा इसने डिस्टेंस कवर किया था एक बार ये हाइड्रोजन फ्यूल कर, फुल करवाने के ऊपर। देखिए वो होता है ना किसी की गाड़ी की चलाने के ऊपर डिपेंड करता है कि वो गाड़ी चला कैसे रहा है। एक हार्श ड्राइविंग कर रहा है, आपने देखा होगा कि आप तेजी से गाड़ी चला रहे हो तो भाई वहाँ पर माइलेज इतनी नहीं जा रही, लेकिन आप बड़ी आराम आराम से एकदम स्पीड को मेंटेन करके गाड़ी चला रहे हो तो जिससे क्या है कि गाड़ी एवरेज अच्छा दे देती है। सेम ऐसे ही कर दिया गया था इसके अंदर। तो ये हो गई हमारे सामने मिराई गाड़ी। ओके, अब इसको समझो जरा, इसका इंपॉर्टेंस क्या है। देखिए ये ग्रीन, एक मिनट चल रहा है क्या, ये अरे अरे गलत होगी यहाँ पर। अच्छा कन्वर्ट करना भूल गया था। अच्छा ये देखिए ग्रीन हाइड्रोजन और FCEV प्रौद्योगिकी के बारे में थोड़ी बहुत आप लोगों को इन्फॉर्मेशन भी होनी चाहिए और जागरूकता पैदा करने की इसकी जरूरत है। अभी समझो इसका, भारत में अपनी पहली तरीके की एक परियोजना होने वाली है। आज तक हमारे देश में इलेक्ट्रिक व्हीकल को चार्ज करने के लिए इलेक्ट्रिक जो स्टेशन, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो प्रोवाइड करने की बात हो रही थी। अभी आने वाले टाइम में क्या होंगे, हाइड्रोजन फ्यूल जो है, हाइड्रोजन फ्यूल भरने वाले भी स्टेशन जो है वो भारत के अंदर लगने वाले हैं, क्योंकि भारत ने ऐसी नीति जो है वो पॉलिसी जो है वो निकाल रखी है। अभी समझिए क्या है कि ग्रीन हाइड्रोजन और F C E, F C E V प्रौद्योगिकी की अनूठी उपयोगिता के बारे में जागरूकता पैदा करके देश में एक ग्रीन हाइड्रोजन आधारित परिस्थितिकी तंत्र की स्थापित करना है कि भारत के अंदर हम फ्यूल सेल इलेक्ट्रिक व्हीकल का यूज करने वाले हैं और इसके लिए लोगों के अंदर जागरूकता पैदा करने का ये काम किया गया है। देखिए भारतीय सड़कों को अभी समझो, ये आ गई है, कौन लेकर आया है इसको, टोयोटा क्रियोस, किलो, Kirloskar, Kirloskar, Toyota Kirloskar motor private limited, ये जो है इस कंपनी ने जो है इस गाड़ी को यहाँ पर लॉन्च किया है। अभी समझो भारत की सड़कें और भारत की जो जलवायु है उसके अकॉर्डिंग गाड़ी कैसा यहाँ पर प्रदर्शन करेगी या फिर कैसे चलेगी, पहले तो इसको मापा जाएगा और इसको मापने के लिए एक पायलट परियोजना चलाई गई है। दो कम, दो एक तरीके से समझो एजेंसी के अंदर यहाँ पर एमओयू सो जो है साइन किए गए हैं। दो कौन कौन से हैं, एक तो है Toyota Kirloskar motor private limited, एक है international centre for automotive technology ICAT द्वारा एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं। अब ये, ये क्या है ICAT, ICT, ICAT जो है वो एक तरीके से world class automotive testing certification and research and development service provider है। ये क्या, ये जो है वो भारत के NATRIP यानी national automotive testing and research and development infrastructure project, जो एक गवर्नमेंट की एक एजेंसी है, उसके तहत इस ये जो है वो काम करती है। अब ये एक सर्टिफिकेट देती है गाड़ी को, भैया ये गाड़ी चल सकती है नहीं चल सकती है, ये सारे काम किए हैं। और इसने टोयोटा ने इसके साथ एक यहाँ पर एमओयू जो है वो साइन कर लिया है। अब ये चेक करेंगे कि भारत के अंदर ये जो गाड़ी चलाई जाएगी उसके वो कैसा प्रदर्शन करती है, भाई सड़कों के ऊपर चल पा रही है नहीं चल पा रही है, यहाँ पर यहाँ की जो, जो जलवायु है और एटमॉस्फेयर है उसके अकॉर्डिंग ये कैसा परफॉर्म करेगी, सारी चीज़ें जो है वो अभी निकाल कर हमें सामने रखेंगे। अभी कुछ टाइम लगेगा, ऐसे नहीं कि कल परसों में निकाल के रख देंगे। अब कीमत के ऊपर भी काफ़ी सारों को डाउट हो गया, सर कीमत कितनी होने वाली है सर। खैर ऐसी जो गाड़ियाँ होती हैं ना, कीमत के ऊपर समझो 50-60 लाख से तो ये वैसी शुरुआत होने वाली है इनकी, क्योंकि बहुत एक अच्छी किस्म की गाड़ी है ये, जिनकी एज जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। अभी देखो भारत जो है वर्ष दो हज़ार दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को आत्मनिर्भर बनने में ये सहायक करेगा। देखिए जीवाश्म ईंधन जो हम पेट्रोल यूज़ करते हैं, जो हम डीजल यूज़ करते हैं, उस पर हमें कम करना है अपनी निर्भरता को, और ये तो कम करना ही करना है, साथ ही साथ हमें स्वच्छ ऊर्जा और पर्यावरण संरक्षण को बढ़ावा देकर दो तक भारत को ऊर्जा के अंदर आत्मनिर्भर बनना है और इसमें ये जो चीज़ है F C F C E V जो है वो काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली है, यानी हाइड्रोजन जो वो काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। अब सर्वश्रेष्ठ उत्सर्जन समाधान, देखिए हाइड्रोजन द्वारा संचालित fuel cell electric vehicle F C E V zero उत्सर्जन के सबसे अच्छे समाधान में से एक है। यानी यहाँ से निकलेगा क्या, पानी निकलेगा, पानी निकलेगा जो पोल्यूशन बिल्कुल भी नहीं करने वाला है। तो ये पूरी तरीके से पर्यावरण के अनुकूल है, जिसमें से पानी के अलावा कुछ भी नहीं निकलेगा। और जो टेल पाइप होती है ना, टेल पाइप में से क्या निकल रहे होते हैं, जिसमें आपने देखा हो कि गैस या विकिरण जैसी किसी चीज़ का वातावरण में उत्सर्जन, ये सब निकलते हैं, यानी कार्बन निकलता है, इससे धुआं निकल रहा होता है, जिससे क्या होता है, पोल्यूशन बढ़ता है। अब ये जो है एक तरीके से रिन्यूएबल एनर्जी है भाई। अब हम ग्रीन जो हाइड्रोजन जो है वो ऑब्वियसली आराम आराम से बना सकते हैं, क्योंकि हमारे पास रिन्यूएबल एनर्जी का प्रचुर भंडार है। बायोमास से जो है हम ग्रीन ग्रीन हाइड्रोजन जो है वो उत्पन्न कर सकते हैं। अच्छा, ग्रीन हाइड्रोजन की जो क्षमता है दोहन करने के लिए प्रौद्योगिकी को अपनाना भारत के लिए एक स्वच्छ और किफ़ायती ऊर्जा भविष्य हासिल करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। क्योंकि देखिए आज की डेट में जैसे पेट्रोल के दाम या डीजल के दाम या फिर क्रूड ऑयल है जैसे उसका दाम बढ़ रहा है, जिसके कारण भारत में बहुत ज़्यादा असर पड़ता है महंगाई के ऊपर। अगर हम ये सब चीज़ें लेकर आते हैं भारत में तो ऑब्वियसली कहीं ना कहीं हम एक किफ़ायती ऊर्जा को जो है ला पाएंगे भारत में और डेफिनेटली महंगाई पर कंट्रोल किया जा सकेगा। क्लियर। और भारत में इलेक्ट्रिक वाहनों की स्थिति के बारे में बताएं। अभी तो आपने F C E F C E V के बारे में सुन लिया है, अब थोड़ा इलेक्ट्रिक व्हीकल के बारे में सुन लेते हैं। एफ सी को हटा देते हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल की क्या कंडीशन है भारत के अंदर उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए ग्लोबल वार्मिंग को लेकर काफ़ी ज़्यादा चिंता बनी हुई है, क्योंकि पूरी दुनिया का जो है वो टेम्परेचर बढ़ रहा है। टेम्परेचर बढ़ेगा ऑब्वियसली उससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, क्योंकि ग्लेशियर पिघलेंगे, ग्लेशियर पिघलेंगे तो पानी का लेवल बढ़ जाएगा, पानी का लेवल बढ़ जाएगा तो जो भी जिन भी देश हैं जो समुद्र के नज़दीक हैं या समुद्र की तटरेखा वो बनाते हैं तो वो डूबने का उनका चांसेस हो जाते हैं। ऑब्वियसली भारत के ऊपर खतरा है इस चीज़ के ऊपर। तो कहा गया है कि और भी बहुत सारे कारण हैं, कहीं के सोचें कि जो लैंडलॉक कंट्रीज हैं क्या उनका नहीं होगा क्या, नुकसान बहुतों का होगा। ऐसा नहीं है कि एक का ही नुकसान होगा या फिर जो देश समुद्र के नज़दीक हैं उनका नुकसान होगा, भाई नुकसान सबका होने वाला अगर गर्मी बढ़ेगी तो। अब यहाँ पर इस गर्मी को यानी कहें कि ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए पेरिस समझौता हुआ था और पेरिस समझौते में कहा गया था कि भी जितना हो सके इलेक्ट्रिक व्हीकल को आप प्रमोट करिए। तो भारत जो है वो अपने तर्ज पर इलेक्ट्रिक व्हीकल को बहुत ज़्यादा प्रमोट कर रहा है। एक तरीके से पूरी दुनिया के अंदर एक रिवोल्यूशन आया हुआ है इलेक्ट्रिक व्हीकल को लेकर, उसके डेवलपमेंट को लेकर। तभी देखिए आने वाला टाइम डेफिनेटली जो है वो इलेक्ट्रिक का होने वाला है। जो भी एक जो भी गल्फ कंट्रीज हैं वो ये चीज़ को समझ चुके हैं, इसलिए वो तेल से हटकर दूसरी चीज़ों के ऊपर इन्वेस्टमेंट कर रही हैं। इस चीज़ को समझना होगा। आज की डेट में जाते हैं ना, डीजल के ऊपर क्या माइलेज देती है, पेट्रोल के ऊपर क्या माइलेज देती है, भाई आने वाले टाइम ऐसा नहीं होगा। 2030 तक भारत का कहीं ना कहीं सपना है कि जो व्हीकल जो बिकने वाले हैं भारत के अंदर उसमें 30% हिस्सा जो है वो इलेक्ट्रिकल व्हीकल का हो। अब यहाँ पर देखिए आने वाले टाइम में या फिर अभी के अभी में बैटरी जो बनाने की जो कॉस्ट है वो गिर रही है, उसकी जो कैपेसिटी है वो बढ़ रही है। तो ये सब चीज़ें इतनी जल्दी जल्दी हो रही हैं, मतलब कि कॉस्ट कटिंग हो रही है, साथ ही साथ उसकी एफिशिएंसी बढ़ाई जा रही है, तो एक अच्छी चीज़ हो रही है, जिससे क्या है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल की जो है वो मांग बढ़ भी रही है। अब भारत में ज़रूरत क्या है इलेक्ट्रिक व्हीकल की? डेफिनेटली भारत के अंदर एक रिवोल्यूशन की, एक क्रांति की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है ट्रांसपोर्टेशन में, क्योंकि आप देख रहे हो कि महंगा जो तेल है वो होता जा रहा है, जिससे कि क्या कारण है कि अब महंगा तेल हो रहा है, ऊपर से कारों की संख्याएं बढ़ रही हैं, तो भारत पे कहीं ना कहीं बर्डन भी बढ़ेगा, उस तेल को बाहर बाहर से मंगाया जाएगा। तो और साथ ही साथ जहाँ पर भी आप देखते हैं भीड़ भड़ाके वाले इलाके में जहाँ पर इतनी सारी गाड़ियाँ हैं, ऑब्वियसली उससे पोल्यूशन जो है वो इंक्रीज हो रहा है। एक तो ये चीज़ होगी। साथ ही साथ परिवहन क्षेत्रों में कार्बन मुक्त करने के लिए इलेक्ट्रिक व्हीकल की तरफ हमें डेफिनेटली जाना ही पड़ेगा। अगर आपको कार्बन से कम, कार्बन कम करना है या कार्बन बिल्कुल यूज ही नहीं करना है, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है वो इसका सबसे बेस्ट एग्जाम मतलब कि यूज होगा कि हम इसको यूज करें। अच्छा, दिसंबर 2021 में, दिसंबर 2021 में पहली बार इलेक्ट्रिक व्हीकल का जो पंजीकरण है, दिसंबर 2021 में, समझना, दिसंबर 2021 में इलेक्ट्रिक व्हीकल का जो पंजीकरण है वो 50,000 से अधिक हुआ था, जो सबसे ज्यादा था, सबसे हाईएस्ट था हमारे देश में। अभी देखें तो भारत में जितने भी व्हीकल हैं उसका तीस, तीन प्रतिशत हिस्सा जो है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल लेके बैठे हुए हैं यहाँ पर, यानी 100 व्हीकल हैं भारत के अंदर, 100 में से 3 जो है वो इलेक्ट्रिसिटी पे चलने वाले हो गए। और इन तीन परसेंट, तीन परसेंट में से 80% हिस्सा जो आप देखेंगे तो वो कम लागत वाले हैं, यानी उनकी कॉस्ट कम है और जो वह एक तरीके से स्लो इलेक्ट्रिक व्हीकल है। आप जैसे कि थ्री व्हीलर आप देखते हो, थ्री व्हीलर कौन से, ई रिक्शा आप देखते हो, तो वो यहाँ पर इन 80% हिस्सा तो यही लेके बैठे हुए हैं। और आज की डेट में जैसे कंपनी सामने आ रही है, जैसे ओला कंपनी आपने सुना होगा जिसका इलेक्ट्रिक स्कूटर आ रहा है, भाई उसने तो तहलका मचा देना है आने आते ही यहाँ पर, क्योंकि उसने बहुत सारी टेक्नोलॉजी उसके अंदर यूज़ की है, बहुत बढ़िया तरीके से कहा गया है कि ये अच्छा चलेगा, एक बार चार्ज करने पर इसकी स्पीड अच्छी होगी, तो बहुत सारी चीज़ें की जा रही हैं। और आने वाले टाइम में देखिए ये तो शुरुआत है, आने वाले टाइम में तो पता नहीं कितना ज़्यादा इवोल्यूशन इसके अंदर किया जाएगा। क्लियर। अब भारत के अंदर अभी बात करें तो ई मोबिलिटी क्रांति में पोर्टल के अनुसार एक पोर्टल है जहां पर सारी इंफॉर्मेशन दी गई है कि दिसंबर 2021 तक, दिसंबर 2021 तक सात लाख छियानवे हजार इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल जो है वो रजिस्टर किए गए हैं। देखिए दिसंबर, अकेला दिसंबर में पचास हजार इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है वो रजिस्टर किए गए थे, लेकिन दिसंबर 2021 तक टोटल कितने कर दिए गए, सात लाख छियानवे हजार, लगभग आठ लाख इलेक्ट्रिक व्हीकल का रजिस्ट्रेशन कर दिया गया है। और अब इलेक्ट्रिक व्हीकल का रजिस्ट्रेशन तो कर दिया गया है, इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन का कितना है, सिर्फ 1800 ही यहाँ पर सार्वजनिक इलेक्ट्रिक व्हीकल स्टेशन यहाँ पर दिए गए हैं। अब बात करें देखिए वित्तीय वर्ष 2015 से वित्तीय वर्ष 2020 तक इलेक्ट्रिक व्हीकल की जो बिक्री है वो 133% जो है वो इंक्रीज हुई है। जो पारंपरिक आप आईसीई यानी आईसी वो होते हैं ना जो हाइब्रिड होते हैं, जो इलेक्ट्रिक और कहें कि तेल के ऊपर जो चलने वाले होते हैं ना, वो एक हाइब्रिड, ये ने ये जो वाहन होते हैं इनकी तुलना में संख्या बहुत कम है, यानी ये भी बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं और इनकी संख्या भी बढ़ी है, लेकिन ये इतनी नहीं बढ़ी है जितनी आईसीई की बढ़ी है। क्लियर। और वित्त वर्ष 2021-22 में देश में बिकने वाले, 2021-22 में ध्यान रखना, 21-22 में देश में बिकने वालों में वाहन जो इलेक्ट्रिक व्हीकल है वो 1.32% है, यानी कि कहें कि 100% व्हीकल बिके थे 2021-22 के टाइम में। अब 2021-22 के टाइम में टोटल व्हीकल के अंदर कितना, वित्त वर्ष की बात कर रहा हूं मैं, कहीं सोचो कि सर 2022 तो चल रहा है, हमारे यहाँ पर जो वित्त वर्ष चलता है ना उसके अकॉर्डिंग देखिए 2022 के अंदर ये बात इक्कीस बाईस में बोली गई कि 100% अगर व्हीकल बिके हैं तो 100% व्हीकल में से लगभग 1.32% जो है वो इलेक्ट्रिकल व्हीकल थे। ठीक है, अब इससे प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम तो होगी होंगी ना, क्या चुनौतियां आ रही हैं या जो इलेक्ट्रिक व्हीकल नहीं जा पा रहे हैं, बावजूद इसके कि भारत ने बहुत सारी स्कीम चला रखी हैं, इंसेंटिव प्रोवाइड करवा रहे हैं, तो क्यों भारत जो है, भारत के अंदर इलेक्ट्रिक व्हीकल इतना नहीं बढ़ पा रहा है? तो रीज़न है कि उपभोक्ता संबंधी मुद्दे हैं, जैसे कि कंज्यूमर रिलेटेड इशू कैसे हैं कि एक तो है चार्जिंग स्टेशन, हमारे यहाँ पर चार्जिंग स्टेशन की डेफिनेटली कमी है और एक चिंता का कारण है। और पड़ोसी समक्ष देशों की बात करें जहाँ पर इलेक्ट्रिक व्हीकल चल रहे हैं वहाँ पर 5 मिलियन से अधिक तो चार्जिंग स्टेशन है, लेकिन भारत के अंदर भैया चार्जिंग स्टेशन की कमी है। और चार्जिंग स्टेशन की कमी होने के कारण डेफिनेटली एक कंज्यूमर होता है, तो अगर आप उसके पर्सपेक्टिव से बात करें तो उसको कहीं दूर जाना है तो डर डर तो लगेगा ना कि यार मैं तो जा ही नहीं पाऊंगा क्योंकि आगे तो इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन तो है ही नहीं। तो यहाँ पर जो है एक तरीके का डर आता है यहाँ पर कंज्यूमर के दिमाग में, और इसलिए वो इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर जाने से कतराता है यहाँ पर। और एक दूसरी चीज है नीतिगत चुनौती है, यानी पॉलिसी चैलेंजेस। देखिए इलेक्ट्रिक व्हीकल को अगर आपको बढ़ाना है, सरकार को बढ़ाना है, तो एक लंबे टाइम का यहाँ पर आपको इन्वेस्टमेंट करना होगा, एक लंबे टाइम के लिए यहाँ पर पॉलिसी लेके आनी पड़ेगी। एक्चुअल में भारत में क्या है कि जो पॉलिसी मेकर्स हैं भारत में, वो उनकी एक अनिश्चितता है, अनसर्टेनिटी है, वो कभी भी पॉलिसी चेंज करते हैं। आज भारत सरकार ने बोल रखा है कि हम आपको इंसेंटिव दे रहे हैं, जैसे पीएलआई स्कीम चल रही है, तो उस पीएलआई के अंदर क्या है कि बहुत सारा इंसेंटिव दिया जा रहा है, जैसे फोर्ड कंपनी को वापस बुलाया गया है भारत के अंदर, लेकिन इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाएगी, यहाँ पर पीएलआई स्कीम के तहत बुलाया गया है। अब भारत सरकार का क्या है कि वो स्कीम कभी भी बदल दे, अनिश्चितता है वहां पर। अब अनिश्चितता होने के कारण अभी एक टाइम पीरियड तो बताया नहीं उन्होंने, अगर वो टाइम पीरियड बताएं कि इतने टाइम तक आप आ जाइए यहाँ पर, इतने लंबे टाइम तक हम ये काम करने वाले, तब तो लोग आए यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करें। और इस अनसर्टेनिटी के कारण लोगों के अंदर एक डीमोटिवेशन भर जाता है कि हम नहीं करना चाहते, क्या पता कब कहां पर कोई स्कीम आ जाए। और दूसरी बात है प्रौद्योगिक और कुशल श्रम की कमी। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट मुझे इशू लगा कि हमारे यहाँ पर स्किल्ड लेबर नहीं है। देखिए आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल चलाना है तो डेफिनेटली भारत में बैटरी, सेमीकंडक्टर, कंट्रोलर और इलेक्ट्रॉनिक के अंदर जानकारी होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, और भारत इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा पिछड़ा हुआ है। और यहाँ पर ये एक रीढ़ की हड्डी है ये इलेक्ट्रिक व्हीकल के उद्योग की। अगर ये चीज़ें नहीं आएंगी तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा एक प्रभाव पड़ता है भारत के अंदर इलेक्ट्रिक व्हीकल के प्रोडक्शन के अंदर। दूसरी चीज़ है घरेलू उत्पादन की बात कर रहे हैं हम कि हम डोमेस्टिक प्रोडक्शन करेंगे तो उसमें कमी क्या आने वाली है।
क्या प्रॉब्लम, क्या चैलेंजेस आने वाले हैं। देखिए बैटरी बनाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या होती है, एक तो लिथियम और एक कोबाल्ट, दो इसकी जरूरत पड़ती है। लिथियम बैटरी जो हम आज अपने फोन में देखते हैं ना, वो उसमें, उसमें बैटरी कौन सी है, वो लिथियम है बैटरी। लेकिन भारत में उसके भंडार नहीं है भैया लिथियम के, और लिथियम के भंडार नहीं होने के कारण भारत जो, भारत जो है वो बाहर से दूसरे देशों से डिपेंडेंट रहेगा इस लिथियम के लिए। तो कहीं ना कहीं हम आत्मनिर्भर बनने की जो बात कर रहे हैं तो इसमें कमी आने वाली है, या फिर ये कहें कि एक बाधा अड़ेगी हमारे सामने। अब संबंधित पहलों की बात करें कि भारत ने क्या-क्या चीज़ें स्कीम चला रखी हैं। एक तो देखिए फेम 2, पहले फेम 1 चली थी, अब फेम 2 आई हुई है। इसके अंदर क्या है कि faster adoption and manufacturing of electric vehicles योजना जो चलाई गई है, इसके अंदर मतलब कि आप जल्दी से जल्दी यहाँ पर आपको इंसेंटिव दिया जाएगा, आप जितना जल्दी हो सके इलेक्ट्रिक व्हीकल का निर्माण करिए, उनको यूज़ में लेके आइए। दूसरी बात यह है कि यहाँ पर भारत के अंदर एक, अ, product, production linked incentive PLI जो है वो स्कीम चलाई जा रही है। अरे कहाँ गए भैया, कहाँ गए, अच्छा यहाँ पर हो, हाँ यहाँ पर देखिए production linked incentive PLI scheme चलाई जा रही है, जिसके अंदर क्या है एडवांस केमिस्ट्री सेल, इसकी सप्लायर को बढ़ाया जाएगा। साथ ही साथ पीएलआई स्कीम और चलाई जा रही है, जिस पीएलआई स्कीम के अंदर क्या है ऑटो और ऑटोमेटिव कंपनी को यहाँ पर इलेक्ट्रिक व्हीकल के निर्माण के लिए आ, उनको प्रोत्साहित किया जा रहा है। साथ ही साथ भारत के अंदर अभी जैसे इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन की बात करें, उसके लिए भारत ने गाइडलाइन और स्टैंडर्ड जो है वो जारी कर दिए हैं। Charging infrastructure for electric vehicle, इसके लिए गाइडलाइन एंड स्टैंडर्ड जो है वो भारत सरकार ने जारी कर दिए हैं, ताकि भारत के अंदर इससे रिलेटेड कोई भी इशू जो है वो सामने ना आए। डेफिनेटली अभी भी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स है, लेकिन धीरे धीरे ये चीज़ें दूर हो भी रही हैं। अब भारत उन गिने चुने देशों के अंदर शामिल है जिसने E V thirty at the rate thirty इस अभियान का समर्थन करते हैं, जिसका मतलब ये हुआ कि 2030 तक कम से कम 30% नई इलेक्ट्रिक व्हीकलों की, व्हीकल्स की बिक्री करना है। यानी अगर 2030 तक 100% व्हीकल बिक रहे हैं तो इस 100% में से 30% हिस्सा जो है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल का होना चाहिए। ये भारत ने कसम खा रखी है। साथ ही साथ ग्लासगो में COP26 जलवायु परिवर्तन हेतु भारत ने 5 तत्वों यानी पंचामृत की वकालत और इसके प्रति प्रतिबद्धता जाहिर की थी। ग्लासगो शिखर सम्मेलन में भारत द्वारा विभिन्न विचारों का समर्थन किया गया था, जिसमें रिन्यूएबल एनर्जी के माध्यम से भारत की ऊर्जा का 50% हिस्सा पूरा करना है रिन्यूएबल एनर्जी से, और 2030 तक कार्बन उत्सर्जन को 1 बिलियन टन तक कम करना है, और 2070 तक शून्य, शुद्ध शून्य उत्सर्जन यानी बनाना ही नहीं है भैया, बनाना ही नहीं है यहाँ पर, शुद्ध शून्य उत्सर्जन को प्राप्त करना है। क्लियर हो गया यहाँ पर। अब आगे की राह क्या हो सकता है, देखिए भारत में जो भी आ, कंपनी है, मार्केट है, उनको इनकरेज करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि वो खुद की अपनी एक technology बनाए जो भारत के स्ट्रेटेजिक और economic point, point of view से काफ़ी ज़्यादा सही हो। मतलब कि भारत की जितने भी कंज्यूमर हैं उनको ध्यान में रखते हुए एक ऐसी चीज़ों को लेके आना होगा कि भैया उनके इकोनॉमिक, भैया उनके लिए महंगा भी ना पड़े और उनको एक तरीके से बढ़िया एक अच्छी चीज़ भी मिल जाए, तो इसको करना जरूरी होगा। दूसरी एक चीज़ ये है जो मुझे बहुत अच्छी चीज़ लगी, ये पॉइंट मुझे, कि हमारे देश के अंदर जैसे होता है ना कि एक आ, सोच बनी हुई हुई थी कंज्यूमर की, और उस सोच को चेंज करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। हम एक पर्टिकुलर चीज़ के प्रति ऐसा सोच बना लेते हैं कि यार जैसे कि आज हम बात करते हैं पेट्रोल व्हीकल की, तो हम बोलते हैं कि पेट्रोल खत्म हो जाएगा, ऐसा तो नहीं कि पेट्रोल एक बार डला लेंगे तो भैया पूरी दुनिया का ही चक्कर लगाएंगे, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। भाई पेट्रोल डालते हैं मैक्सिमम एक गाड़ी जो है वो 200 इतना किलोमीटर मैक्सिमम इतनी है वो चल चला लेता है, कोई भी इंसान चला लेता होगा या 150 चला लेता होगा। तो वहाँ पर एक चीज़ आपने देखा 150 के बाद कहीं ना कहीं तो भरवाना पड़ता होगा ना, तो उनको इस चीज़ की टेंशन नहीं होती क्योंकि उनको पता है कि यार हर जगह जो है वो पेट्रोल पंप आपको मिल जाएंगे। ऐसे ही भारत के अंदर जो लोग हैं उनके अंदर एक ऐसी सोच है कि भाई इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है वो कमज़ोर होते हैं, इनके इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन ऑब्वियसली वो कमी है, वो हमें पूरी करनी होगी, लेकिन एक कमजोरी को लेकर ऐसा उनके मन में एक रहता है कि यार ये इतना काम नहीं कर पाएंगे, इतनी एफिशिएंसी इसके अंदर नहीं होगी, जल्दी खराब हो जाएंगे। तो ये जो एक भ्रम बना हुआ है लोगों के अंदर, इसको तोड़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये कैसे तोड़ा जाएगा? लोगों को जागरूक करके, उनको बताकर ये आज की डेट में कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इलेक्ट्रिक वाहनों को बढ़ावा देकर ये सारी चीज़ें हैं वो दूर की जा सकती हैं। दूसरी बात की इलेक्ट्रिक आपूर्ति श्रृंखला के लिए विनिर्माण क्षेत्र में सब्सिडी देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ऑब्वियसली भारत सरकार सब्सिडी प्रोवाइड कर भी रही है इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर, वहाँ पर इंसेंटिव प्रोवाइड कर रही है। जैसे आप इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदते हो तो आपको इंसेंटिव दिया भी जाता है। जो भी कंपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल का निर्माण कर रही है वो सरकार वहाँ पर उनको भी इंसेंटिव दे रही है। जैसे मैंने बताया फोर्ड कंपनी भारत में वापस क्यों आ रही है, क्योंकि पीएलआई स्कीम के तहत वापस लेके आया जा रहा है। लेकिन वो अब यहाँ पर फोर्ड जो है वो फोर्ड की कौन सी गाड़ी आती है, इंडेवर, हाँ इंडेवर नहीं बनाएगी वो, इंडेवर ना बनाकर वो इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाएगी भारत के अंदर, इसलिए वो भारत में वापस आ रही है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को आज का जो कॉन्सेप्ट है FCEV यानी फ्यूल सेल इलेक्ट्रिक व्हीकल अच्छे से समझ में आ गया होगा। आने वाला टाइम डेफिनेटली इलेक्ट्रिक मतलब कि इलेक्ट्रिक व्हीकल का होने वाला है, बहुत डेफिनेटली ये चीज़ें होंगी। और 2030 तक जैसे मैंने कहा कि 30% जो है भारत के अंदर इलेक्ट्रिक व्हीकल बिक रहे होंगे, ये भारत सरकार का खुद का प्रण है। देखते हैं वो सब चीज़ें कैसे होती हैं। आई होप सो आप लोगों की सारी चीज़ें समझ आई होंगी। समझ आई होंगी तो वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ कि कहाँ पर मिलेगी आपको पीडीएफ। टेलीग्राम पर आप Self Study लिखेंगे आपको इस तरीके का आइकन भी मिल जाएगा, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक भी दिया है तो वहाँ से आप जाके सीधे कनेक्ट भी कर सकते हैं। और ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो शेयर कर देना वीडियो को और चैनल को एज वेल। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.